Hello everyone, welcome to Chetna's lifestyle. Friends, आज मैं आप सभी को एक Makeup Look करके दिखाने वाली हूँ। ये Makeup Look आप किसी भी पार्टी फंक्शन में कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपने फेस को हाइड्रेट किया है टोनर से। आप रोज़ वाटर भी ले सकते हैं इसकी जगह पर। और जितने भी प्रोडक्ट मैं इस्तेमाल करूँगी उन सभी के लिंक मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तो आप चेक कर सकते हैं। और उसके बाद में मैंने यहाँ पर अप्लाई किया है मॉइस्चराइज़र, और मॉइस्चराइज़र को अच्छे तरीके से मैं अपनी स्किन में एब्जॉर्ब कर लूँगी। मॉइस्चराइज़र आप काफ़ी अच्छे तरीके से भर भर कर लगाएं स्किन में, क्योंकि अभी विंटर है तो विंटर में मेकअप केकी ना हो, इसके लिए आप मॉइस्चराइज़र बहुत अच्छे तरीके से लगाएं। और उसके बाद में मैं लगा रही हूँ यहाँ पर प्राइमर। प्राइमर भी लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मेकअप में इवन फिनिश नहीं आ पाती है, क्योंकि जब भी हम बेस मेकअप करते हैं तो उससे पहले प्राइमर लगाना बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद में मैं यहाँ पर लगा रही हूँ लैक्मे एब्सोल्यूट का मूस फाउंडेशन। आप कोई भी फाउंडेशन लगा सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल है। और फ़िलहाल मुझे नेचुरल जो फिनिश आती है वही फाउंडेशन लगाना था, तो मैंने यहाँ पर लगाया है मूस फाउंडेशन। और जिनकी ड्राई स्किन है वो इसे बिल्कुल भी ना लगाएं सर्दियों में। और प्रॉपर आपको हर जगह पर ये अप्लाई करना है मूस फाउंडेशन, ताकि सारा जो एरिया है वो कवर हो सके। और उसके बाद में मैं यहाँ पर लगा रही हूँ कंसीलर। और कंसीलर आपके पास जो
अवेलेबल है आप उसे लगा सकते हैं।
और अगर आपके पास कंसीलर नहीं है तो आप कंसीलर की जगह पर फाउंडेशन के दो कोट भी इस्तेमाल करके आ, बेस मेकअप तैयार कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा लुक आ सकता है आपका। आ, लेकिन आपकी स्किन अच्छे तरीके से मॉइस्चराइज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड करूँगी ब्यूटी ब्लेंडर से, और काफ़ी आपको सॉफ्टली ही ब्यूटी ब्लेंडर से इसे ब्लेंड करना है। और देखिए मैं किस तरीके से इसे ब्लेंड कर रही हूँ। और जब भी आप ब्यूटी ब्लेंडर का इस्तेमाल करते हैं तो ब्यूटी ब्लेंडर को वॉश कीजिए, उसके बाद में उसे स्क्वीज़ कीजिए, तभी आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और बहुत ही सॉफ्ट तरीके से आपका जो भी फाउंडेशन या कंसीलर है वो आपकी स्किन में बैठ जाएगा और एक्सेस जो प्रोडक्ट होता है वो ब्यूटी ब्लेंडर सोक कर लेता है। और इस तरीके से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मैं ये जो ब्रश है ये कलर बार का ब्रश है, और इस पर मैं कॉम्पैक्ट लगा करके अपने पूरे फेस पर लगाऊंगी कॉम्पैक्ट।
कॉम्पैक्ट मैंने लगा लिया है, उसके बाद में बारी आती है मेकअप, आई मेकअप करने की। तो यहाँ पर मैंने ये जो पैलेट लिया है, ये है मेकअप रेवोल्यूशन का पैलेट। और अब मैं इससे इसका जो डार्क ब्राउन शेड है, जैसा कि मैंने आपको दिखाया वीडियो में, उसे लेकर के हल्का सा डस्ट करूँगी ब्रश से और उसके बाद में मैं क्रीज़ लाइन बनाऊँगी। और क्रीज़ लाइन बनाने के लिए आपको बिल्कुल ही सॉफ्ट हाथों का इस्तेमाल करना है। और ये बड़ा जो ब्रश है, ये कलर बार का ब्रश है और इससे मैं इसे ब्लेंड करूँगी। अच्छे तरीके से ब्लेंड करना है, बिल्कुल भी लाइन नहीं रहनी चाहिए किसी भी शेड की। और आप देख सकते हैं मैं इसे आउटर कॉर्नर और क्रीज लाइन पर बिल्ड कर रही हूँ अच्छे तरीके से। और उसके बाद में मैं यहाँ पर ले रही हूँ लाइट बरगंडी शेड और इसे भी मैं हल्का डस्ट करके और आउटर कॉर्नर पर वी बनाते हुए क्रीज लाइन से मिलाऊँगी। और आई मेकअप करते वक्त आप एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि जब भी आप कोई भी ब्रश से शेड अप्लाई करते हैं तो बिल्कुल ही सॉफ्ट हाथों का इस्तेमाल करें, क्योंकि सॉफ्ट हाथों से जितना अच्छा शेड ब्लेंड होता है उतना टाइट जो हाथ होते हैं उससे नहीं होता है। और अब मैंने यहाँ पर लाइट पिंक जो शेड है वो लिया है और अपनी आई लिड एरिया पर इसे मैं अच्छे तरीके से फैलाऊँगी। और आप देखेंगे आगे कि बहुत ही अच्छा सा एक लुक आएगा आइज़ का। तो आप ये जो Makeup Look मैं कर रही हूँ ये आप किसी भी पार्टी फंक्शन या वेडिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं डे टाइम के अंदर। और इस तरीके से अब मैं स्मॉल ब्रश लूँगी और ये जो शेड है इससे मैं क्रीज़ लाइन पर अच्छे तरीके से लगाऊँगी और अंदर की साइड में डैब डैब करूँगी इसे, जिससे कि आँखों को एक अलग ही डेप्थ मिले। और अब मैं इसे अच्छे तरीके से ब्लेंड करूँगी और इसे मैं आउटर कॉर्नर और क्रीज लाइन में अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके का लुक आ गया है आइज़ पर। और अब मैं ये सिनेमन ब्राउन जो कलर है इससे अपने आउटर we पर अच्छे तरीके से फिल करूँगी और काफ़ी अच्छा लुक आएगा इसका। जब पूरी तरह से ये मेकअप कंप्लीट होगा तो आप देखेंगे। और इस तरीके से मैंने इस ब्राउन शेड को क्रीज लाइन से मिला दिया है, अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दिया है। और उसके बाद लाइट पिंक शेड जो कि शिमरी शेड है उसे मैंने लिया है और पूरा लिड एरिया पर लगाऊँगी, जिस जिस पर मैंने लाइट बेबी पिंक शेड लगाया था जो कि मैट फिनिश देता था, उसी के ऊपर मैंने ये शिमरी शेड अप्लाई किया है। तो आप देख सकते हैं कितना शानदार लुक आ गया है इसका।
और अब मैं फिर से ये सिनेमन शेड लूँगी और क्रीज लाइन पर अच्छे तरीके से इसे डैबिंग मोशन में लगाऊँगी, जिससे कि क्रीज लाइन और जो ये लाइट जो शेड है उसका एक अलग ही लुक आपको नज़र आए। और आपस में ये जो जितने भी शेड मैंने अप्लाई किए हैं ये मिक्सअप हो जाए। और ये जो लाइट शेड है उसे मैंने ब्राउ बॉन पर लगाया है ताकि पूरे आई मेकअप में एक इवननेस आपको देखने को मिले। अब मैं एक बार पीच शेड को लूँगी और उसे अपनी लोअर लैशेस के नीचे अप्लाई करूँगी, जिससे कि जो भी फाउंडेशन या कंसीलर मैंने अप्लाई किया था उसका जो वाइट जो टेक्सचर है वो नज़र ना आए और नेचुरल आई मेकअप लगे। और अब मैं यहाँ पर पेन लाइनर का इस्तेमाल कर रही हूँ और इस तरीके से मैं एक विंग बनाऊँगी सबसे पहले, जैसे आप देख रहे हैं। और अब उस विंग से मैं पूरी एक लाइन क्रिएट करूँगी, लास्ट कॉर्नर तक इसे लेकर के जाऊँगी और फिर से फिर इसे फिल भी कर दूँगी। और आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरीके से आईलाइनर को लगाया है। और जो ये पेन लाइनर होते हैं, जो स्केच लाइनर होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा आसान तरीके से लग भी जाते हैं। तो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगता है कि इसी तरीके के लाइनर से अपना लाइनर आई लाइनर में लगाऊँ। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी फिनिश भी आ गई है और बड़ी ही अच्छी लाइन क्रिएट हो जाती है इस तरीके के लाइनर से। और ये मैंने किस ब्रांड से लगाया है ये मैं आप सभी के साथ में एक वीडियो शेयर करूँगी, तो आप उसमें इसका रिव्यू भी देख पाएंगे। और अब मैं डार्क ब्राउन शेड लेकर के अपनी आईब्रोज़ को भी फिल कर रही हूँ। आप देख सकते हैं स्मॉल ब्रश की सहायता से। और आईब्रोज़ का शेड आप ज़्यादा ब्लैक बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि बहुत ही वो ड्रामेटिक लुक देता है। और अब बारी आती है मस्कारा लगाने की। तो मस्कारा मैं यहाँ पर मैबलिन का इस्तेमाल कर रही हूँ।
मस्कारा आप बहुत ही ज़्यादा पेशेंस से लगाएं क्योंकि एक एक पलक पर जो मस्कारा लगता है धीरे धीरे लगाने पर वो काफ़ी अच्छा सा लुक देता है आईज़ पर। और लोअर लेशेस पर भी आप इसे ज़रूर लगाएं, जिससे कि जो भी मेकअप के प्रोडक्ट आपकी आई लेशेस पर गिरे हैं वो हट जाएं। और आप देख सकते हैं लुक। और उसके बाद में मैं आई लैश कर्लर से अपनी आई लैश को कर्ल करूँगी। नॉर्मली लोग आई लैशेज़ को पहले कर्ल कर लेते हैं, लेकिन मुझे बाद में कर्ल करना ज़्यादा अच्छा लगता है, मस्कारा के बाद में ज़्यादा अच्छा लगता है। और अब मैं यहाँ पर काजल को अपर लैशेज़ के अंदर भी लगाऊंगी ताकि बहुत ही अच्छा इवन लुक आए। और उसे फिर मैं नीचे भी लगाऊंगी, नीचे लगा करके स्मजर से स्मज भी कर लूँगी तो काफ़ी अच्छा लुक आएगा, एक स्मोकी सा लुक आएगा आई मेकअप में। और अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ लिपस्टिक, जिसे कि आप एज अ ब्लश भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये नायका की molten matte lip and cheek colour है, तो मैंने इसे एज अ ब्लश भी इस्तेमाल किया है। ब्यूटी ब्लेंडर से ही ब्लेंड करूँगी मैं इसे और उसके बाद में मैं इसे लिप्स पर भी अप्लाई कर लूँगी। और काफ़ी अच्छा नेचुरल शेड मुझे ये लगता है। और अब मैंने यहाँ पर लगा ली है बिंदी और ये है मेरा फाइनल Makeup Look. और मैंने यहाँ पर एक्सेसराइज नहीं किया है क्योंकि आ, मैंने सिर्फ एक Makeup Look शेयर किया है कि मैं किस तरीके से रेडी होती हूँ, तो आपको अच्छा लगा होगा। लास्ट के कुछ ब्यूटी शॉट्स मैंने लिए थे, वो वीडियोस में कुछ प्रॉब्लम आ गई तो मैं आप सभी के साथ में शेयर नहीं कर पाई हूँ। I hope आपको ये video अच्छा लगा होगा।
अच्छा लगे तो आप इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thanks for watching.